नमस्कार दोस्तों ग्यान गंगा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं काफी रेर नोट है लकेजा बी इंसेट और कई वालोग कंफ्यूज हो जाते हैं एक के रोए बी इंसेट के साथ और इसको पर्चेस कर लेते हैं तो लकेजा बी क्रेटरी भी रहे हैं और इनके नोट्स डिफरेंट डिफरेंट इंसेट के साथ आते हैं यह देखिए लकेजा एंसेट है यह देखिए लकेजा डी इंसेट है यह देखिए लकेजा यह जाए एक रोए बी इंसेट है कई वाल लोग एक रोए बी इंसेट के साथ यह दोनों ही नॉट बिलकुल different हैं दोनों के price में जमीन आसमान का अंतर है दोनों का जो year है वो same है बड़ी मेरदार चीज यह है कि year दोनों का same है लेकिन इनका जो price है वो बहुत different है बी इंसेट दोनों है signature का फरक है तो आज की वीडियो में जानेंगे इस नॉट की खासियत इसकी exact value according to condition तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो एक रॉय का जो note आता है उसमें काफी प्रिफिक्सिस आते हैं लेकिन जो एल के जहा का बी है जो rare वाला note है उसमें सिर्फ y प्रिफिक्स तो भी है लेकिन और नए पैसे देखिए पीछे लिखा हुआ है और एक रुपिया वन रुपिया लिखा हुआ है अब आपको मैं एक चीज़ दिखाता हूँ एल के जहा का ए इंसेट का note है बिल्कुल brand new note है अगर हम इसके back side में जाते हैं तो यह आता है 1963 फिर मैं आपको एक note और दिखाता हूँ यह भी brand new note है एल के जहा का डी इंसेट अगर मैं इसके back side में जाता हूँ तो यह आता है 1957 लेकिन फर्क यह है कि एल के जहाँ डी इंसेट जो है वो common note है वो 200 रुपे से 200 रुपे इसकी कीमत है वहीं दूसरी तरफ एल के जहाँ का जो बी इंसेट note है इसके कीमत 4000 से लेके 5000 है according to condition तो दोस्तों आप confused मत होई है एक रॉय का note के अगर हम price की बात करें तो यह मात्रे 1500 से 200 रुपे के वी जिसकी कीमत है यह भी 57 में आया था यह भी इंसेट है यहाँ पर देखे सिगनेचर क्या लिखा एक रॉय और यहाँ पर आगर आप देखेंगे rare note जो है rare note के अंदर बड़े रहिए और अगर कोई question है तो आप हमें reply भी कर सकते हैं वीडियो को अंदर देखने लिए धन्यवाद